नमस्कार, मैं रश्मि मिश्रा स्वागत करती हूँ आप सभी का फिर से एक बार। आज की वीडियो में हम लोग रामेश्वर शुक्ल अंचल जी द्वारा रचित यदि फूल नहीं बो सकते तो नामक कविता को पढ़ेंगे। इस कविता को समझने का प्रयास करेंगे, साथ ही साथ इसकी लिखित व्याख्या को भी देखेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले देखिए, कविता की पंक्तियां आ चुकी है, आइए हम इन्हें पढ़ते हैं। यदि फूल नहीं बो सकते तो कांटे कम से कम मत बो, है अगम चेतना की घाटी कमजोर बड़ा मानव का मन। ममता की शीतल छाया में होता कटुता का स्वयं समन। तो देखिए यहाँ पर अगम शब्द का अर्थ क्या है? कठिन। मैंने यहाँ पर नीचे लिख भी दिया है ताकि आपको आसानी हो। अगम शब्द का अर्थ है कठिन एवं चेतना शब्द का अर्थ है ज्ञान। ठीक है, ममता की शीतल, शीतल यानी ठंडा, ममता की शीतल छाया में होता कटुता यानी कि करवाहट का शमन। शमन का अर्थ होता है नाश हो जाना, नष्ट हो जाना। ठीक है, शमन यानी नष्ट हो जाना, किसी चीज का समाप्ति हो जाना। ठीक है, स्वयं यानी अपने आप। ठीक है, स्वयं शब्द का अर्थ क्या होता है? अपने आप। इसके बाद देखिए, ज्वालाएं जब धुल जाती हैं, खुल खुल जाते हैं मूंदे नयन। मूंदे नयन यानी बंद नयन। ठीक है, होकर निर्मलता में प्रशांत, बहता प्राणों का क्षुब्ध पवन। तो ठीक है, प्रशांत शब्द का अर्थ क्या है? स्थिर या शांत। ठीक है, प्राणों का क्षुब्ध, क्षुब्ध शब्द का अर्थ क्या होता है? क्षुब्ध शब्द का अर्थ होता है अशांत। ठीक है, फिर आगे की पंक्तियां देखिए। संकट में यदि मुस्का न सको, भय से कातर हो मत रो, यदि फूल नहीं बो सकते तो कांटे कम से कम मत बो। ठीक है, कांटे कम से कम मत बो। तो कातर शब्द का अर्थ है व्याकुल। आइए अब हम इसकी व्याख्या को समझने का प्रयास करते हैं। तो कवि जो है, कवि की पंक्तियां हैं कि यदि फूल नहीं बो सकते तो कांटे कम से कम मत बो। ठीक है, है अगम की, है अगम चेतना की घाटी, कमजोर बड़ा मानव का मन। तो कवि के अनुसार यदि हम किसी का परोपकार, ठीक है, फूल नहीं बो सकते, यहाँ पर फूल बोने का अर्थ क्या है? परोपकार करना, दूसरे का हित करना। तो यदि हम किसी का परोपकार नहीं कर सकते, किसी का हित नहीं कर सकते, तो हमें कम से कम उनके लिए कांटे यानी कि उनका अनिष्ट नहीं करना चाहिए, उनका बुरा नहीं करना चाहिए। के बाद दूसरी लाइन में क्या बताते हैं? है अगम चेतना की घाटी, कमजोर बड़ा मानव का मन। तो उनकी मान्यता है कि चेतना यानी कि हमारी जो ज्ञान की घाटी है वो बहुत ही दुर्गम है, कठिन है, और जो नाव का मन है, ठीक है, जो मानव का मन है वो बहुत ही कमजोर है।
ठीक है? और इसके कारण क्या होती है? हमें सत्य या ज्ञान की प्राप्ति नहीं हो पाती है। इसके बाद देखिए तो हमारी चौथी लाइन है, तीसरी लाइन है कि ममता की शीतल छाया में होता कटुता का स्वयं समन, ज्वालाएँ जब धुल जाती हैं, खुल खुल जाते हैं मुंदे नयन। तो इसमें कवि क्या कहते हैं, इसके बावजूद जब मन पर ममता की ठंडी यानी कि शीतल छाया पड़ती है, तब मन के भीतर जो समस्त दोष होते हैं, बुराइयाँ होती हैं, उनका क्या हो जाता है, परिहार हो जाता है, शमन हो जाता है, समाप्ति हो जाती है। ठीक है, हमारे मन में जो ज्वालाएँ होती हैं, जो कष्ट होता है, जब उस पर ममता की शीतल छाया पड़ती है तो मन के भीतर के जो सभी दोष होते हैं वो समाप्त हो जाते हैं। मन के भीतर की जो सभी ज्वालाएँ होती हैं वो ठंडी हो जाती हैं और तब जाकर हमारे जो बंद आँखें हैं, यानी जो हमारा अज्ञान है, वो नष्ट हो जाता है और हमारी आँखें जो होती हैं वो खुल जाती हैं। अर्थात क्षोभ और असंतोष की जो बेचैनी के कारण जो हमारी आँखें, जो हमारे बेचैनी के कारण हमारी आँखें जो है बंद हो गई थी, वो अब आनंद और प्रकाश से भरने लगती हैं। ठीक है, और क्या कहते हैं कि होकर निर्मलता में प्रशांत बहता प्राणों का क्षुब्ध पवन, संकट में यदि मुस्का न सको, भय से कातर हो मत रो, यदि फूल नहीं बो सकते तो कांटे कम से कम मत बो। तो कवि क्या कहते हैं, कवि कहते हैं कि प्राणों का झुझलाया हुआ पवन स्वच्छ बनकर शांत पड़ जाता है। अर्थात जब हमारे मन में आनंद का प्रकाश भरने लगता है, हमारे मन की बेचैनी जब हटने लगती है, तो जो हमारा प्राण झुझलाया हुआ सा रहता है, हमारा मन जो झुझलाया हुआ सा रहता है, वो शांत होने लगता है। अर्थात मन के विकार जो होते हैं वो दूर हो जाते हैं और स्वच्छ हृदय में अलौकिक शांति समा जाती है। कवि आगे कहते हैं कि दुख, तकलीफ और विपत्तियों में अगर हमारे होठों पर मुस्कान ना आए, यह जो पंक्ति है कि संकट में यदि मुस्कान ना सको, भय से कातर हो मत रो, यदि फूल नहीं बो सकते तो कांटे कम से कम मत बो। तो यही कवि कह रहे हैं, यदि दुख, तकलीफ और विपत्तियों में अगर आपके ओठों पर मुस्कान नहीं आती है तो भय से भी घबराकर आँसू बहाना भी हमारा उद्देश्य नहीं होना चाहिए। हमें भय से भयभीत होकर आँसू नहीं बहाना चाहिए। ठीक है, आइए आगे की पंक्तियाँ देखते हैं। हर सपने पर विश्वास करो, लो लगा चांदनी का चंदन। मत याद करो मत सोचो ज्वाला में कैसे बीता जीवन। इस दुनिया की है रीत यही, सहता है तन बहता है मन।
सुख की अभिमानी मंदिरा में जो जाग सका यह है चेतन, इसमें तुम जाग नहीं सकते तो सेज बिछाकर मत सो ओ, यदि फूल नहीं बो सकते तो कांटे कम से कम मत बो। तो रीति शब्द का अर्थ होता है परंपरा या नियम, अभिमानी का अर्थ होता है घमंडी, सेज का अर्थ जो होता है वो आप कह सकते हैं बिस्तर या बिछौना जिसे हम कहते हैं, ठीक है। देखिए सेज का अर्थ क्या होता है, बिछौना या बिस्तर, और चेतन का अर्थ होता है जगा हुआ या गतिशील। तो कवि कहते हैं कि हर सपने पर विश्वास, लोच लगा चांदी का चंदन, ये लो लगा चांदनी का चंदन। तो जीवन, कवि कहते हैं कि जीवन में जो भी स्वप्न आप देखते हैं उस पर आप क्या कीजिए, विश्वास कीजिए। आप जो भी ड्रीम्स देखते हैं, जो सपने आपने अपने मन में सजोए हैं, उस पर आप विश्वास करें, ठीक है। आप अपने माथे पर चांदनी अर्थात शीतलता का चंदन लगाए, क्योंकि जब व्यक्ति का दिमाग शांत होता है तो वो सबसे ज़्यादा एक्टिव होता है, सबसे ज़्यादा क्रियान्वित होता है और उसी क्षण में वो अपना कार्य सबसे अधिक कर सकता है, ठीक है। यही कहा है कवि ने भी यहाँ पर कि तात्पर्य है कि मन और बुद्धि को निर्मल, शांत और विकारहीन बनाए, दोष मुक्त बनाए रखें। और उस समय जो भी आकांक्षाएं स्वप्न की भांति लगेंगी ये पूरी हो सकेंगी, यानी जो भी आपने मन में इच्छा की है, जो केवल स्वप्न की भांति है, वो भी पूरी हो जाएंगी। तो कवि क्या कह रहे हैं, कवि कह रहे हैं कि जीवन में आपने जो भी स्वप्न देखा है उस पर आप विश्वास करें, अपने मस्तिष्क को शांत रखें और मन को निर्मल रखें, और ऐसी स्थिति में आप जो भी स्वप्न देखेंगे उसे आप पूरा कर पाएंगे। और ऐसा ही विश्वास मन में भी पैदा होना चाहिए, ठीक है। शांति और सुअवसर, ठीक है, शांति और सुअवसर के क्षणों में यह याद नहीं करना चाहिए कि हमारा पिछला जीवन कितना कष्टकारी था, दुखदाई था और संघर्षपूर्ण था। तो ये जो पंक्ति है कि मत याद करो मत सोचो ज्वाला में कैसा बीता, कैसे बीता जीवन, इस दुनिया की यह है रीति, सहता है तन बहता है मन। तो कवि यही कह रहे हैं कि शांति और सुख के क्षणों में, शांति और सुख के क्षणों में यह याद नहीं करना चाहिए कि हमारा जो पिछला जीवन है वो कितना कष्टकारी था, कितना दुखदाई था, कितना संघर्षपूर्ण था। क्योंकि संसार का यही नियम है कि कष्टों से शरीर संघर्ष करता है और उस संघर्ष का प्रभाव जो है हमारे मन पर पड़ता है। तो यदि आप हर वक्त अपने दुख और कष्ट के बारे में सोचते रहेंगे तो आप कभी भी आगे नहीं बढ़ पाएंगे। आगे इसमें क्या कहा है कवि ने, जो दुख और करुणा के कारण पिघल उठता है। सुख के दिनों में, सुख के दिनों में मनुष्य प्राय अभिमान के नशे में सब कुछ भूल जाता है, ठीक है, सब कुछ भूल जाता है अर्थात सो जाता है। ये जो पंक्ति है कि इस दुनिया की है रीत यही, सहता है मन बहता है, सहता है तन बहता है मन, और उसके बाद की पंक्ति जो है कि सुख की अभिमानी मदिरा में जो जाग सका वह है चेतन। कवि का कहना है कि सुख के दिनों में मनुष्य में प्राय क्या होता है, अभिमान आ जाता है, अभिमान के नशे में व्यक्ति रहता है और सब कुछ भूल जाता है, और वह एक तरीके से उसकी जो आत्मा होती है, उसकी जो चेतनता होती है वह हो जाती है। कवि का कहना है कि जो ऐसी परिस्थिति में जागने में समर्थ हो वही वास्तविकता में ज्ञानी और बुद्धिमान है। यदि सुख के दिनों में बेखबर हो जाते हैं और अपने कर्तव्य के प्रति जागरूक नहीं रहते हैं तो सैया लगाकर घोर निद्रा में डूबने का भी हमें अधिकार नहीं है। तो कवि क्या कह रहे हैं कि अगर जो पंक्ति है यह वाली कि इसमें तुम जाग नहीं सकते तो सेज बिछा कर मत सोओ, यदि फूल नहीं बो सकते तो कांटे कम से कम मत बो। तो कवि कह रहे हैं कि यदि सुख के दिनों में तुम बेखबर हो जाते हो, अपने कर्तव्य के प्रति जागरूक नहीं रहते हो, सैया लगाकर घोर निद्रा में डूबे रहते हो, यानी बिस्तर लगाकर हमेशा सोए रहते हो, अपने कर्तव्य को भूल चुके हो, ठीक है, तो दुख के समय में क्या है, तुम्हें घबराने की भी जरूरत नहीं है, अर्थात कर्तव्यों को पूरी तरीके से भुलाना नहीं चाहिए। कवि की यह धारणा है कि अगर हम अपने कर्म से किसी को सुखी नहीं कर सकते हैं तो कम से कम उन्हें हमें दुखी करने का भी अधिकार नहीं है। ठीक है, आगे देखते हैं। आगे की पंक्तियों में देखिए कि पग पग पर शोर मचाने से मन में संकल्प नहीं जमता, अनसुना अनचिन्हा करने से संकट का वेग नहीं कमता, संशय के सूक्ष्म कुहासों में विश्वास नहीं क्षण भर रमता, बादल के घेरों में भी तो जय घोष न मारुत का थमता, यदि बढ़ न सको विश्वासों पर सांसों के मुर्दे मत ढोओ, यदि फूल नहीं बो सकते तो कांटे कम से कम मत बो। तो देखिए यहाँ पर पग पग शब्द का अर्थ दिया हुआ है कदम कदम पर, अनचिन्हा यानी कि अनजाना या अपरिचित। इसी तरीके से वेग शब्द का अर्थ है गति, सूक्ष्म का अर्थ है एक छोटा सा, जय घोष का अर्थ है जीत की घोषणा, मदिरा का अर्थ है शराब, संकल्प यानी दृढ़ निश्चय, संशय यानी शक संदेह, और मारुत का अर्थ है हवा।
हवा या वायु और मुर्दा का अर्थ है लाश या शव। आइए अब हम कविता की पंक्तियों को समझने का प्रयास करते हैं। तो हमारी जो पहली पंक्ति है कि पग पग पर शोर मचाने से मन में संकल्प नहीं जमता। अनसुना अनचीन्हा कहने से संकट का वेग नहीं थमता। ठीक है, संकट का वेग नहीं कमता। तो कवि ने इसी पर बताया है कि मनुष्य यदि जीवन मार्ग के हर कदम कदम पर शोर मचाए, अर्थात व्यर्थ परेशान हो या डींगे मारे तो उसके मन में लक्ष्य पाने का जो विचार है वह दृढ़ नहीं हो पाएगा। ठीक है, यानी पग पग पर शोर मचाने से मन में दृढ़ता नहीं जमती है। और आए हुए संकट को, यदि कोई संकट आ गया है, उसे अनसुना या अनजान कर देने पर, अर्थात उस संकट के प्रति उदासीन बने रहने से भी उसका प्रभाव कम नहीं होता। ठीक है, दो बातें कही हैं। एक बात तो कवि ने ये कहा है कि जीवन मार्ग में यदि कदम कदम पर शोर मचाया जाए, यानी कि परेशान हुआ जाए, तो उससे आप अपने लक्ष्य को नहीं प्राप्त कर सकते। ठीक है, और दूसरा ये बताया है कि यदि कोई संकट आया है तो उसे आप अनसुना या अनचिन्हा कर देंगे तो भी वह अपने प्रभाव को कम नहीं करेगा, उसका प्रभाव उसी प्रकार बना रहेगा। तो आगे की पंक्तियों में क्या कह रहे हैं कि संशय के सूक्ष्म कुहासों में विश्वास नहीं क्षण भर रमता, बादल के घेरों में भी तो जय घोष न मारुत का थमता। ठीक है, देखिए मनुष्य यदि संदेह और आशंकाओं के कुहासे रूपी भ्रम जाल में उलझा रहे, ठीक है ना, बादल के घेर, संशय के सूक्ष्म कुहासों में विश्वास नहीं क्षण भर रमता। यदि मनुष्य संशय और आशंकाओं के कुहासे में फंसा रहेगा, भ्रम जाल में उलझा रहेगा, तो उससे कार्य के प्रति सफलता कभी नहीं मिलेगी, उसके कार्य के सफलता के प्रति उसमें विश्वास कभी नहीं बनेगा। पवन का विजय घोष बादलों के घेरे में भी नहीं गूंज, में भी गूंजता रहता है। यहाँ पर कवि उदाहरण दे रहे हैं कि बादल भले ही घेर लेते हैं, परंतु उस समय भी पवन के जो चलने की आवाज होती है, उसका जो विजय घोष होता है वह सुनाई देता रहता है। अर्थात मनुष्य को क्या करना चाहिए? मनुष्य को भी पवन की तरह उत्साही व्यक्ति बनना चाहिए। मन में किसी भी प्रकार का भ्रम, संदेह या बाधा का शिकार नहीं होना चाहिए। तो इस पर कवि ये कह रहे हैं कि यदि बढ़ न सको विश्वास पर, सांसों के मुर्दे मत धोना ढो, यदि फूल नहीं बो सकते तो कांटे मत बो। तो कह रहे हैं कि कवि कह रहे हैं कि यदि आप अपने मन में विश्वास नहीं बना पा रहे हैं, मुसीबत आने पर, संकट आने पर यदि आपके भीतर धैर्य नहीं बन रहा, विश्वास नहीं बन रहा, तो आपको अविश्वासी होने का भी कोई अधिकार नहीं है। ठीक है, अपने प्राणों को निष्प्राण या निराश ना होने दें, यानी कि निष्प्राण होने का भी आपको अधिकार नहीं है। इसमें कवि ने स्पष्ट तौर पर बताया है कि यदि आप कुछ सकारात्मक नहीं कर पा रहे हैं, कुछ अच्छा नहीं कर पा रहे हैं, तो कम से कम आपको नकारात्मक भी नहीं होना चाहिए या कोई गलत तरीके का कार्य भी नहीं होना चाहिए। अपने आशा और लक्ष्यों के प्रति भी उदासीन नहीं होना चाहिए। ठीक है, तो यह कविता यही समाप्त होती है। आशा है कि यह कविता आपको अच्छे से समझ में आई होगी और यह वीडियो आपके लिए अवश्य उपयोगी होगी। तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसी के साथ।